तो थोड़े दिन पहले मैंने आप सबके साथ Corn chaat की recipe शेयर की थी, तो आज मैं बनाने वाली हूँ roti ki chaat, ठीक है। तो अगर आपने Corn chaat की recipe नहीं देखी है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ जाके देख सकते हो कि वो कैसे मैंने बनाई थी, उसकी recipe आपको वहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे roti ki chaat बनाने के लिए मैंने ले लिया है रोटी, जो हम सबके घर पे एक दो तो बची जाती है, थोड़ी तो थोड़ी बहुत तो बची जाती है। तो उसको मैंने फ्राई कर दिया है ऑयल में, और पूरी की पूरी पूरी रोटी फ्राई करना है, एक टुकड़े करके नहीं करना है, पूरी रोटी एक बार में हो जाएगी। तो उसको फ्राई करके उसको मैंने पीसेस कर दिया है, उसका चूरा बना लिया है उसका, और उसके अंदर मैंने डाला है टमाटर, प्याज और हरी मिर्च, और ऊपर से डाला है मैंने पुदीने की चटनी। और पुदीने की चटनी के बाद मैं डालूँगी ये केचप। केचप की जगह आप इमली की चटनी भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मेरे पास नहीं थी और टाइम भी नहीं था इतना बनाने का, तो मैंने केचप ले लिया और ऊपर से डाला थोड़ा सा नमक, नींबू एंड धनिया। बस अब इसको अच्छे से मिक्स करना है और बस इसके ऊपर आप चाहो तो वो सेव डाल सकते हो, आ, बेसन की सेव आती है ना, वो डाल सकते हो, लेकिन वो भी मेरे पास नहीं थी तो मैंने ऐसे ही काम चला लिया, लेकिन ये भी बहुत ही tasty लग रहा था। तो अगर आपके घर पे भी ऐसी कुछ बच जाए और आपको कुछ इंस्टेंट खाने का मन हो chaat वगैरह, तो ये आप बना सकते हो और ये हेल्दी है और tasty भी है, ठीक है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो please लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। Okay guys, bye.